मेरे पास एक Latest AndroidPhone है, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे desktop की तरह यूज़ किया जाए। इसके लिए मुझे बिल्ड नंबर पे पाँच से छः बार क्लिक करना होगा और डेवलपर मोड को ऑन करना होगा। डेवलपर मोड को ऑन करने के बाद डेवलपर ऑप्शन में सबसे नीचे आ जाना है और ये चार चीज़ें ऑन करनी है। इसके लिए मुझे USB hub, type C adapter और माउस और कीबोर्ड रिसीवर चाहिए। माउस और कीबोर्ड रिसीवर को मैं यूएसबी हब से कनेक्ट करूंगा और यूएसबी हब को टाइप सी अडेप्टर से और एचडीएमआई को अपने टीवी या मॉनिटर से और फ़ोन को टाइप सी से कनेक्ट करने के बाद और फाइनली मैं अपने फ़ोन को एज अ desktop यूज़ कर सकता हूँ। और एक एग्ज़ाम्पल के लिए मैं youtube ऑन करके दिखाता हूँ।